नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर राहुल गांधी से जुड़ी हुई है। दरअसल राहुल गांधी ने लंदन में CambridgeUniversity में Ideas for India सम्मेलन में एक ऐसा बयान दिया है जिसकी चर्चा पूरे देश भर में हो रही है। राहुल गांधी ने देश विरोधी बयान दिया है, भारत की तुलना पाकिस्तान से की है, साथ ही कहा है कि हमारे देश की स्थिति अच्छी नहीं है, हमारे प्रधानमंत्री किसी की नहीं सुनते। साथ ही इंडियन आर्मी की भी तुलना एक ऐसे चीज से की है जिसकी चर्चा पूरे देश भर में है। BJP में भारी गुस्सा है। राहुल गांधी का ये बयान बेहद ही शर्मनाक है। इन्हीं बयानों पे चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, राहुल गांधी किस तरह का बयान दे रहे हैं ये?
देखिए, राहुल गांधी का बयान जो है वो एक तरह से देश के साथ गद्दारी वाला बयान है। पॉलिटिकल लीडर होने का मतलब ये नहीं है कि देश विरोधी बयान दें। सरकार और देश दोनों अलग-अलग चीजें होती है। सरकार का विरोध अलग बात है और देश का विरोध अलग। और इन्होंने सरकार का विरोध नहीं किया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध नहीं किया है, उनके खिलाफ बयानबाजी नहीं की है, बल्कि ये पूरे देश के खिलाफ बयानबाजी की है। और इनके ऊपर तो राष्ट्रद्रोह का मामला चलना चाहिए, क्योंकि आप उनके एक-एक बयान को देखिए। उन्होंने एक बात कही कि देश की स्थिति ऐसी हो गई है, इतनी बुरी स्थिति है, पूरे देश में किरोसिन छिड़का हुआ है और किरोसिन छिड़का हुआ जगह पे अगर एक माचिस की तिल्ली की जरूरत है, पूरा भभक जाएगा। ये क्या इशारा कर रहे हैं राहुल गांधी का ये जो बयान है वो एक पॉलिटिकल लीडर के तौर पर बहुत ही अगंभीर और अमर्यादित देशद्रोही गद्दारी वाला बयान है, क्योंकि राहुल गांधी कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है, न कोई वो प्रोफेसर हैं, समाज सुधारक हैं। राहुल गांधी देश की दूसरी सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, विपक्षी पार्टी के नेता हैं। और नेता कहने का मतलब ये नहीं है कि वो प्रतिपक्ष के नेता हैं, बल्कि उस पार्टी के छुपे हुए सुप्रीम हैं। वो जिम्मेदारी उठाएं या ना उठाएं, लेकिन अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी है तो वो सुपर अध्यक्ष वहीं पर हैं। और ऐसे में ये सवाल उठता है कि राहुल गांधी ने जिस व्यवस्था की बात की है कि पूरे देश में ऐसा माहौल है जिससे एक चिंगारी की जरूरत है, और उनके पास कौन-कौन से लोग हैं, उनकी सरकार लगातार रही है। आठ साल पहले उन्हीं की पार्टी की सरकार थी। उनके पास प्रशासनिक विभाग में एक पैठ है, Rahul Gandhi के आसपास कई पूर्व मंत्री हैं, विदेश मंत्री हों, गृह मंत्री हों, सब उनके आसपास हैं। तो ऐसे में वो किसी दूसरे दुश्मन देश को, यानी कि चीन और पाकिस्तान जैसे देशों को यही संदेश देना चाहते हैं कि भाई भारत की स्थिति तो ऐसी है, अराजक स्थिति हो गई है, तुम सिर्फ उसमें चिंगारी लगाओ, भभक जाएगा। ये तो एक संदेश है, एक इशारा है, और इस इशारे के लिए Rahul Gandhi के ऊपर राष्ट्रद्रोह का मामला चलना चाहिए।
राजीव जी, श्रीलंका की क्या स्थिति है हम सब जानते हैं, पाकिस्तान की क्या स्थिति है हम सब जानते हैं, पर Rahul Gandhi लद्दाख की तुलना श्रीलंका से कर रहे हैं और भारत की तुलना पाकिस्तान से कर रहे हैं।
देखिए, Rahul Gandhi की बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, ये दूसरा सवाल है, ये दूसरा मामला जो उन्होंने बताया कि लद्दाख डोकलाम, लद्दाख की तुलना यूक्रेन से, कि बताया उसने कि लद्दाख में जो स्थिति है, डोकलाम और लद्दाख में दोनों जगह पर चीन की सेना और भारत की सेना की स्थिति जैसी है, वो यूक्रेन और रूस की स्थिति के जैसा है। पहली बात तो उसने भारत की विदेश नीति के ऊपर सवाल खड़ा कर दिया है कि हम अभी भी यूक्रेन और रूस के बीच के विवाद को एक अलग एंगल से देख रहे हैं। हमारे विदेश मंत्री ने दो बार लगातार यूरोप और अमेरिका को ऐसा जवाब दिया है जो अगले 10 साल तक भारत की विदेश नीति के ऊपर सवाल उठाने से ये लोग डरेगा। जब पेट्रोल की बात हो रही थी तो उस, उन्होंने कहा था जयशंकर ने कि यूरोप जितना एक दोपहर में पेट्रोल खरीदता है रूस से, उतना तो हम पूरे महीना में नहीं खरीदते हैं। पहले अपनी स्थिति साफ करो, स्पष्ट करो, फिर दूसरे के ऊपर उंगली उठाना। और भारत की विदेश नीति किसी से प्रभावित नहीं हो सकती, यानी कि अभी भी भारत का जो रुख है यूक्रेन और रूस के मामले में, वो एक स्पष्ट तरीके से निष्पक्ष है कि दोनों के आपसी विवाद हैं। ये नाटो और रूस के बीच का विवाद है, ये रूस के अपनी गरिमा का क्षेत्र है कि वहां पर उसका प्रसार न हो। इसने क्या कहा, Rahul Gandhi ने लद्दाख की तुलना वहां से की, तो पहले तो उन्होंने भारत की विदेश नीति के ऊपर सवाल उठा दिया कि उन्होंने जबरदस्ती ये थोप दिया कि रूस जो है यूक्रेन पर हमला कर रहा है। दूसरी बात, लद्दाख में वो हमारे इंटरनल मामले को वहां रिवील कर रहे हैं। जो व्यक्ति सार्वजनिक मंच पर ऐसे बोल सकता है कि भारत में जो लद्दाख का क्षेत्र है वहां चीन है जो घुसपैठ कर रहा है, और उसके बावजूद भारत सरकार कुछ नहीं कर रही है, तो वो हमें कमजोर दिखाने की कोशिश कर रहा है। ये दूसरा गद्दारी का सबसे बड़ा सवाल है।
इंडियन आर्मी जिसको लेकर हम गर्व से सीना तान के कहते हैं, इंडियन आर्मी का त्याग बलिदान हम भूल नहीं सकते, पर ऐसे में तो उनका ये बयान इंडियन आर्मी को लेकर ही वो सवाल खड़े कर रहे हैं।
बिल्कुल सवाल खड़े कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो यही है कि आर्मी का मोरल अप करना चाहिए, ये लोग डाउन करता है। और उसमें भी आप अपने देश के अंदर कभी-कभी कुछ सवाल उठाते हैं, उसकी अहमियत अलग होती है। जब दूसरे देश में जाके आप ऐसे सवाल उठाते हैं तो वो एक डिस्ट्रक्टिव माइंड का एक तरह से द्योतक है, संकेत दे रहा है। राहुल गांधी ने कैम्ब्रिज में, ये प्रोग्राम का नाम क्या था?
Ideas for India.
Ideas for India. ये आइडिया दो तरह के होते हैं, एक आइडिया होता है कंस्ट्रक्टिव, एक आइडिया होता है डिस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव आइडिया में आप ये बताओ कि भारत में क्या-क्या हो सकता है और क्या हो रहा है। जब हम दूसरे देश में जाते हैं, बड़े इंटरनेशनल प्रोग्राम में जाते हैं, तो देश का हर व्यक्ति, चाहे वो सरकार का प्रतिनिधि हो या विपक्ष का प्रतिनिधि हो, उनको बुलाया जाता है तो वो देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्हें भारत के एक सांसद के तौर पर देखा जाएगा। भारत की एक बड़ी पार्टी, जो कांग्रेस सबसे पुरानी पार्टी मानी जाती है, उसके एक मेंबर के तौर पर, पूर्व अध्यक्ष के तौर पर देखा जाएगा, जिनकी सरकार इतने सालों तक रही है। और वो अगर भारत के मामले में ऐसे बयान देते हैं जो डिस्ट्रक्टिव कहा जा सकता है, ये आइडिया कंस्ट्रक्टिव नहीं है, ये डिस्ट्रक्टिव है। उन्होंने कह दिया कि भारत बिल्कुल कोयले के ढेर पर है, कभी भी जल सकता है, भारत में लद्दाख में ये स्थिति है, यहाँ पर किसी की बात सुनी नहीं जाती है, हमारे प्रधानमंत्री से कोई इंटरेक्शन नहीं है, जबकि प्रधानमंत्री हर मामले में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर का होता है उस पे विपक्षी नेताओं से बात करते हैं।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री ने किस तरह से हमारे देश को आगे बढ़ाया है, विदेशी देशों से रिश्ते उन्होंने मजबूत किए हैं, ग्लोबल लीडर है, पर वो कह रहे हैं प्रधानमंत्री नहीं सुनते हैं।
अब यूक्रेन के मसले पर ही ये इनको पूछना चाहिए अपने नेताओं से, जब यूक्रेन पर हमारी विदेश नीति बन रही थी कि हमें रूस यूक्रेन पर कौन सा स्टैंड लेना चाहिए, तो उस समय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सारी पार्टियों के लीडर को बुलाए थे। और उस समय राहुल गांधी के ही जो पार्टी के नेता हैं, सांसद शशि थरूर, उन्होंने भारत की विदेश नीति की यूक्रेन पर जो भारत का स्टैंड रहा है और जयशंकर ने जिस सब तरीके से समझाया उसकी सराहना भी की थी। तो ये सारा मामला राहुल गांधी के लिए है कि ये जैसा दिखाई पड़ रहा है कि राहुल गांधी बेसिकली भारतीय है ही नहीं।
देखिए, केरोसिन वाले बयान पे बीजेपी का भी पलटवार आ गया है कि बीजेपी नहीं कांग्रेस ही देश में केरोसिन छिड़कने का काम करती है, भारत माता का अपमान किया है। बीजेपी की तरफ से ये प्रतिक्रिया आई है, क्योंकि जिस तरह से राहुल गांधी ने बीजेपी पे हमला बोला, कहा कि बीजेपी देश में केरोसिन छिड़क रही है, उसको लेकर बीजेपी में भी भारी गुस्सा है और बीजेपी की तरफ से बयान आ रहा है, बीजेपी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया और राहुल गांधी के बयान का पलटवार किया गया। जाहिर तौर पर जिस तरह से विदेशी धरती पर राहुल गांधी ने बीजेपी को बदनाम की है, देश में करते, बयानबाजी करते, आप वार पलटवार कर सकते हैं, पर विदेश में जाके इस तरह की राजनीति करना बेहद शर्मनाक है।
बिल्कुल, सबसे बड़ी बात है कि आप बयानबाजी जो करते हैं वो किसके खिलाफ होना चाहिए? दो तरीके होते हैं। पॉलिटिकल बयानबाजी पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ होती है, सरकार के खिलाफ भी हो सकती है क्योंकि सरकार किसी पॉलिटिकल पार्टी की होती है, लेकिन व्यवस्था के खिलाफ नहीं हो सकती, संविधान के खिलाफ नहीं हो सकती, हमारा जो लोकतंत्र है उसके खिलाफ नहीं हो सकती। ये अराजकता का माहौल बनाने के लिए एक किरोसिन छिड़क रहे हैं राहुल गांधी। ये वही स्थिति है कि किरोसिन तो भारतीय जनता पार्टी ने बिल्कुल सही बात कही है कि कांग्रेस किरोसिन छिड़क रही है अलग-अलग जगहों पर जाके, ताकि ऐसी स्थिति पैदा हो जाए कि इन्हें कहने का मौका मिले कि आठ साल के भारतीय जनता पार्टी के समय में देश की ये स्थिति हो गई। अरे देश की ये स्थिति कांग्रेस के समय में कभी भी हो सकती थी, विस्फोटक स्थिति। चौरासी का दंगा देख लीजिए, हर जगह पर स्थितियां, जब इंदिरा गांधी की सरकार के समय में ही, कांग्रेस के समय में पूरा पंजाब जल रहा था। कश्मीर की स्थिति जो है आज कांग्रेस की देन है, यूएन तक यहाँ घसीट के ले जाने वाली स्थिति हो गई थी, अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया गया कश्मीर के मसले का। ये इससे बड़ा जो दुर्भाग्य वाला काम कांग्रेस और क्या कर सकती थी। लेकिन आज राहुल गांधी ने जो ब्रिटेन में जाके बोला है, लंदन में जाके बोला है, वो बिल्कुल ही देश के साथ गद्दारी है, भारत के साथ गद्दारी है।
वैसे ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी राहुल ऐसे बयान देते आए हैं। क्या लगता है राहुल गांधी शर्मिंदगी महसूस करेंगे, माफी मांगेंगे?
राहुल गांधी माफी मांगे या ना मांगे, देश के लोग उनसे माफी मंगवा रहे हैं। माफी मंगवाने के लिए हुए ग्राउंड में जाना ही पड़ता है। और कांग्रेस आज जो एक रीजनल पार्टी से भी नीचे स्तर पर गिर गई है, वो राहुल गांधी की ही देन है। राहुल गांधी हमेशा ऐसे विवादित बयान, ऐसी भाषा, ऐसी स्थिति पैदा कर देते हैं जो कांग्रेस में उनकी, उनका जो ग्राफ है ना, वो और धीरे-धीरे गिर जाता है। ऐसा मान लीजिए कि राहुल गांधी ने एक बयान दिया, कांग्रेस का वोट पाँच परसेंट नीचे खिसक गया। अब ये पाँच पाँच परसेंट नीचे जो खिसकता जा रहा है, उसी का परिणाम है कि चौदह से उन्नीस में क्या हुआ और उन्नीस से चौबीस में जाते जाते राहुल गांधी की पार्टी जो है वो बीस के आसपास रह जाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो राहुल गांधी का ये देश विरोधी बयान पूरे देश भर में खलबली मचा के रखा है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने विदेशी धरती पर भारत को बदनाम करने की कोशिश की है, उसको लेकर देश के अंदर भारी गुस्सा है। बीजेपी ने भी पलटवार किया है। राहुल गांधी के इस बयान पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.